बुल्गारिया टी टेन मुकाबला यहाँ पर कवर करेंगे, लेकिन जितने भी सारे के सारे टी टेन मुकाबला कवर करो, यहाँ पर देख सकते हो जीएल में तैंतीस रैंक, बस जीएल विन करने करीब। कल भी देखोगे तो दो रैंक तीन रैंक ऐसे चल रहा था, लास्ट में हम लोगों का रैंक दस पंद्रह रैंक चला गया, लेकिन कोई बात नहीं, वो भी जीएल पे लगातार हम लोग प्रॉफिट कर रहे हैं, तो आशा करते हैं या बुल्गारिया टी टेन भी बेहतर जाए। तो दोस्तों चलिए यहाँ पर बात करेंगे M U S versus P L O के बीच जो यहाँ पर टी टेन मुकाबला खेला जाएगा। देखो इस टीम पे बहुत सारे बुल्गारिया के इंटरनेशनल प्लेयर हैं और बहुत सारे मुकाबला 2021 में खेला गया था सेम टी टेन, कुछ अलग टीम से खेले थे कुछ अलग टीम से, लेकिन प्लेयर लगभग सेम है और एक बेहतर से बेहतर एकदम ज़बरदस्त टीम बनाने का प्रयास करेंगे। तो दोस्तों अगर यदि आप इस मुकाबला को खेलना चाहते हो और जीएल में डेली जो हम लोगों का रैंक अच्छा खासा आ रहा है आप भी लाना चाहते, विन करना चाहते हो, तो हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना बहुत ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि वहाँ पर मिलेगा आपको फाइनल टीम, जिस टीम से मैं खुद खेलता हूँ। बाकी बैटिंग लाइनअप नए प्लेयर का रिकॉर्ड किया, यानी कि प्रॉफिट के जरिए जितने भी चीज़ें मैं वहाँ टेलीग्राम पे प्रोवाइड करता हूँ। तो हमारे टेलीग्राम चैनल को आपको ज्वाइन करना किस प्रकार है, तो मेरे भाई हमारा टेलीग्राम चैनल आपको इस प्रकार से दिखाई देगा, क्योंकि बहुत सारे फेक चैनल बने हुए हैं जो हूबहू आपको Domestic Playing11 नजर आएंगे, उनसे आपको बचना है। ओरिजिनल चैनल वीडियो का डिस्क्रिप्शन लिंक या फिर कमेंट पे पिन किया गया होगा, उनकी सहायता जुड़ोगे तो ये ओरिजिनल चैनल पे चले आओगे। यहाँ पर बिल्कुल फ्री टीम प्रोवाइड किया जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर दोनों टीमों का स्कोर कार्ड जो देखेंगे तो सारा एक ही स्कोर कार्ड में आपको मेंशन नहीं मिलेगा। आप यहाँ से देख सकते हो, यहाँ से जेड चुगटाई की बात करें, यहाँ पर देख सकते हो ये एक बढ़िया ऑलराउंडर है, गेंदबाजी भी ये करता है, बल्लेबाजी ठीक ठाक ये आ जाता है, तीसरे चौथे नंबर पे करना चाहिए। डी अली एक बढ़िया गेंदबाज है, वैसे बल्लेबाजी प्रमोशन मिलता है, टी टेन आपको पता है ऊपर नीचे होते रहता है। एम अली मुबारक अली एक बल्लेबाज के तौर पे खेलेंगे, लेकिन इनको जीएल पे ट्राई करना ज़्यादा बेहतर रहेगा। एम सुल्तान जो है यहाँ पर एक गेंदबाज है, जो जो प्लेयर Dream11 का हिस्सा उनके ऊपर बोल रहा हूँ। अब ये Dream11 का हिस्सा नहीं है, ये भी Dream11 का हिस्सा नहीं है, ये भी नहीं है। इनके अलावा दोस्तों बल्लेबाजी सेक्शन में यहाँ पर एम तयाब आपको मिल जाएंगे, ये तीसरे नंबर पे अलग टीम से आते थे, और जे गुल जो है ये वन डाउन आते हैं। तो दोस्तों गेंदबाजी देखी जाए तो यहाँ से गेंदबाजी आप देख सकते हैं, डी अली यहाँ पर एक परफेक्ट, इनके अलावा जेड चू गट्टाई की बात करें यहाँ पर दो और एम सुल्तान, यहाँ पर तीन गेंदबाज परफेक्ट नजर आता है। आप देखो एस नायर, जे अल्बिन, ए रसूल, ये अलग क्लब से आप खेलेंगे और इनके क्लब का जो अलग क्लब का है वो इनके क्लब से खेलेंगे, तो बुल्गारिया का प्लेयर इधर उधर होते रहता है। इनके अलावा दोस्तों यहाँ से अगला स्कोर कार्ड देखा है, डी अली यहाँ पर दो ओवर में बारह रन देकर दो विकेटें ले गए। जेड सी की बात यहाँ पर दो ओवर में बारह रन, अच्छी गेंदबाजी जरूर की। एच यूसुफ यहाँ पर खेले थे, दो ओवर में दस रन देकर कोई विकेट नहीं, अच्छी गेंदबाजी, बाकी ये लोग शायद हिस्सा नहीं है।
तो दोस्तों PLO का लास्ट सीजन के स्कोर कार्ड देखा जाए, बहुत सारे इंटरनेशनल प्लेयर है तो उनको हम लोग कॉम्बिनेशन वक्त यहाँ पर समझ लेंगे। इस अली यहाँ पर ओपन आते हैं, इनके अलावा एस हुसैन विकेट कीपर यहाँ पर वन डाउन, जे फारूक आते हैं, इनके अलावा नकुडा यहाँ पर आते हैं, ए हुसैन ए पॉल इस प्रकार से। इनका गेंदबाजी देखोगे इनकी टीम ज़्यादा स्ट्रोंग मुझे नजर आते हैं। जे फारूक दो ओवर में बीस रन देकर कोई विकेट नहीं, ए फरहमान की बात किया दो ओवर में बीस रन देकर एक विकेट। इस अली कैप्टन वाइस के लिए बेस्ट ऑप्शन है अगर यदि ये ओपन ही आते हैं तो। वैसे बैटिंग लाइनअप तो मैं आधा घंटा पहले आपको टेलीग्राम पे शेयर कर दूंगा, वहां पर आपको जुड़े रहना। ए हुसैन एक ही ओवर डाला, पी अचरिया के बाद काफ़ी बढ़िया गेंदबाज आपको याद रखना। स्क्वेरेसी शायद Dream11 का हिस्सा नहीं है, लेकिन जिस भी क्लब से खेलेगा कैप्टन वाइस के लिए बेस्ट ऑप्शन होगा क्योंकि ये भी ओपन आता है। तो दोस्तों कुछ प्लेयर के यहाँ पर करियर रिकॉर्ड के आधार पे देखना चाहोगे तो यहाँ पर देख सकते हो। यहाँ पर देखा जाए एच यूसुफ यहाँ पर Dream11 का हिस्सा 105 रन है इनका, देखा जाए तो अपने पूरे क्रिकेट करियर पे तेरह विकेट है। इनके अलावे दोस्तों यहाँ से देखा जाए, यहाँ से देखा जाए ए रसूल का तो 25 मैच में तेरह विकेट है। इनके अलावा एफ हुसैन 125 रन और यहाँ पर एक विकेट, एम सुल्तान यहाँ पर एक विकेट इनका भी है। यानी देखा जाए तो इन लोग का खास रिकॉर्ड मुझे नज़र आया नहीं। इनके अलावा जेडसी की बात करें यहाँ पर देख सकते हो नो रन कोई विकेट नहीं, कुछ प्लेयर के यहाँ पर रिकॉर्ड है भी नहीं। PLO का यहाँ पर देखा जाए एस हुसैन ने यहाँ पर अपने क्रिकेट करियर पे छः सौ सत्तावन रन बनाए हैं। इनके अलावा एस अली 500 रन अपने क्रिकेट करियर पे, साथ ही साथ इन्होंने 12 विकेटें भी इन्होंने चटकाए हैं। इनके अलावा के डसन, इनके बारे में मैं बता दूं कि ये बुल्गारिया का इंटरनेशनल प्लेयर है, वैसे पार्ट टाइम गेंदबाजी करता, जबरदस्त प्लेयर अपने टीम पे तो जरूर ट्राई करना, कैप्टन वाइस के बारे में भी सोचना है। इनके अलावा जेड आसिफ अपने करियर पे ग्यारह रन एक विकेट। इनके अलावा जेड अबीदी यहाँ पर भी एक विकेट, पी एस चरिया ने यहाँ पर अपने क्रिकेट करियर पे बल्ले से कुछ नहीं, ऑल नो विकेटें इन्होंने लिए हैं। बाकी यहाँ से आप देख सकते हो कुछ प्लेयर का रिकॉर्ड आपको मिलेगा भी नहीं। एफ रहमान यहाँ पर सात विकेटें, बाकी कुछ नहीं। तो सीधा सीधी हम लोग चलते हैं, सीधे कॉम्बिनेशन पे बात करेंगे, वहाँ पर आपको नज़र डालना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो मेरे भाई कॉम्बिनेशन तो देखेंगे, लेकिन क्या अभी तक हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब नहीं किए हो तो बहुत सारे प्रॉफिट से आप वंचित रह रहे हो, तो जाओ चैनल को सब्सक्राइब करो, बहुत सारा आपको फायदा मिलेगा ऐसे डोमेस्टिक में जो कि जैकपॉट शुरुआत से ही रहता है। तो दोस्तों विकेट कीपिंग सेक्शन पे देखा जाए तो मुझे ज़्यादा कोई खास नज़र नहीं आया। वैसे जे गुल ओपन आना चाहिए, बैटिंग लाइनअप तो आ जाएगी। जे गुल को मैंने यहाँ पर पिक किया हूँ। इनके अलावा देख सकते हो भी सुरेश बाबू। तो दोस्तों इसने अपने पूरे करियर पे पांच मुकाबला खेला जहां पर इनका उनचालीस रन है। वैसे गेंदबाजी ये करता नहीं तो यहाँ से ये इंपॉर्टेंट नहीं होने वाला। सबसे पहले हम लोग यहाँ से देखेंगे PLO के टीम का यहाँ पर जो कि बेस्ट प्लेयर होना चाहिए। तो पहला नाम एस अली का आता है, भैया आंख बंद करके कैप्टन वाइस दे देना, नो डाउट काफ़ी बढ़िया इनका रिकॉर्ड है, ओपन आता है। इनके अलावा एस हुसैन दो ओवर ये गेंदबाजी करना चाहिए और बढ़िया गेंदबाज है। तो यहाँ से मुझे जो बेहतर लगा मैंने यहाँ पर दो को पिक किया हूँ।
इनके अलावा यहाँ पर देख सकते हो किरण डसन की बात की जाए तो काफ़ी बढ़िया ये प्लेयर है, यहाँ पर देख सकते हो ऑलराउंडर सेक्शन पे, और ये पार्ट टाइम गेंदबाजी करना चाहिए और बल्लेबाजी तो काफ़ी बढ़िया करना चाहिए। एम यू जैर की बात की जाए तो ये जो है दो ओवर ये श्योर करता है, दो ओवर में यहाँ पर देख सकते हो आठ रन देकर एक विकेट ले गए, तो एम उजैर यहाँ से इंपॉर्टेंट हो जाता है। यही बात की जाए अब गेंदबाजी सेक्शन पे, तो यहाँ पर एफ रहमान, पी अचरिया यहाँ से इंपॉर्टेंट, इन दोनों का मैंने रिकॉर्ड दिखा, दो दो ओवर ये कंफर्म लगभग ये डालता है। बाकी यहाँ से देखा जाए तो दोस्तों यहाँ से देखा जाए तो एच खान का भी रिकॉर्ड मुझे ठीक ठाक लगा, चाहो तो इनको ट्राई कर सकते हो। तो दोस्तों अगर यदि यहाँ पर एहसान खान खेलता है तो यहाँ पर काफ़ी बढ़िया ये भी चॉइस हो जाएंगे, लगभग मैच में दो ओवर ये करने का क्षमता रखता है। यू नाबिद की बात करिए, ये पार्ट टाइम गेंदबाजी करता है, सारे मैच में इन्होंने गेंदबाजी नहीं किया तो इस वजह से थोड़ा सा उनके ऊपर आपको फोकस करना चाहिए। इनके अलावा एम सुफियान भी ठीक ठाक ऑप्शन है, लेकिन वो खेलेंगे तो कितने नंबर पे आते हैं बैटिंग लाइनअप उनके अनुसार हम लोग पिक कर लेंगे। बाकी देखी जाए दूसरे टीम की तरफ से तो जे गुल को यहाँ पर मैं पिक किया हूँ, हो सकता मैं वो कॉम्बिनेशन के वक्त जैसा आए वैसा मैं चेंज करता। एच यूसुफ दो ओवर करना चाहिए और बढ़िया गेंदबाज है, क्वालिटी गेंदबाज है, तो इस वजह से मैंने इनको पिक किया। एम तैयाब यहाँ पर देखो गेंदबाजी ये कम करवाता है, लेकिन बल्लेबाजी ये वो टॉप ऑर्डर तीसरे नंबर तक में ये करना चाहिए। एम सुल्तान इनकी गेंदबाजी देखी जाए दो ओवर ये भी कन्फर्म डालता है, तो यहाँ से गेंदबाज मैं ज़्यादा से ज़्यादा लेने का प्रयास यहाँ पर कर रहा हूँ। इनके अलावा इनका रिकॉर्ड देखा जाए तो देखो जीरक की बात करिए आपको चौथे नंबर पे बल्लेबाजी के लिए आ जाएंगे, साथ में दो ओवर करेंगे तो जीएल का ट्रम्प कार्ड कैप्टन वीसी होने वाला है। वैसे यहाँ से डी अली का भी रिकॉर्ड मुझे काफ़ी बढ़िया लगा, तो डी अली को भी मैं चाहूँगा कि नहीं अन्य के जगह यहाँ पर पिक करने का। तो यहाँ से मैं क्या करता हूँ, एम तैयाब को बल्लेबाज को यहाँ पर ड्रॉप करके एक्स्ट्रा जो फुल टाइम गेंदबाजी करता उनको मैं यहाँ से पिक कर लेता हूँ। कैप्टन वीसी के लिए यहाँ पर देखा जाए तो हमारा कैप्टन एस अली होगा, इसमें नो डाउट, और होना भी चाहिए सारे लोगों का। वीसी के लिए मैं एच यूसुफ या फिर के डसन के ऊपर मैं जा सकता हूँ। के डसन अगर यदि ये पार्ट टाइम भी गेंदबाजी करता है तो इंपॉर्टेंट होगा, क्योंकि बुल्गारिया का इंटरनेशनल प्लेयर है, छक्के चौके पे ज़्यादा विश्वास रखता है और इनका रिकॉर्ड भी अच्छा है। तो दोस्तों फिलहाल के लिए क्या करो, ये टीम सेव कर रख लो, लेकिन हाँ ये टीम हमारा फाइनल नहीं होगा, लाइनअप में चेंज होगा, हमारे टीम पे भी चेंज होगा, बैटिंग लाइनअप आएगा उनके अनुसार भी हमारा टीम चेंज होगा। तो सारा कुछ हम टेलीग्राम चैनल पे दे देंगे। तो फिलहाल के लिए आपको टेलीग्राम चैनल पे जुड़े रहना बहुत ज़्यादा जरूरी है। तो दोस्तों आशा करते हैं लक्ष्मी माँ बिसरी माँ ओल भगवान की कृपा से हम लोगों का रिजल्ट बेहतर जाए, सारे लोगों पे सरस्वती माँ की कृपा बनी रहे। इसी उम्मीद के साथ मैं अपने वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ।